हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Cash_Karle पर, जहां पर हम आपको देते हैं क्रिकेट की दुनिया की ए टू जेड अपडेट। जी हां दोस्तों, Cash_Karle ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, सिर्फ एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको इतनी सारी Details में जाकर क्रिकेट की दुनिया की अपडेट मिलती है। और दोस्तों, हमारे लाइव के साथ आप बने रहिएगा, क्योंकि इस लाइव में हम आपको बताएंगे होने वाले match का फुल प्रेडिक्शन, जिसमें शामिल होगा ड्रीम इलेवन, फैंटेसी इलेवन और इसके साथ साथ इसमें हम आपको बताएंगे match की फुल Details, जिसमें इसके साथ साथ हम आपको ईच एंड एवरी प्लेयर की भी पूरे स्टैट्स के साथ Details बताने वाले हैं दोस्तों। और ये Details आपको किसी और प्लेटफॉर्म पर नहीं मिलेंगी, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ Cash_Karle ही आपके लिए इतनी डिटेल में जाकर सारी न्यूज आपके लिए लाता है। इसीलिए क्रिकेट के फैंस और लवर्स से हमारा निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसे शेयर करें, इस लाइव को शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, जिससे बहुत सारे लोग इससे जुड़ सकें। और इसके साथ साथ Cash_Karle आपके लिए लेकर आता है ढेर सारे कैश प्राइजेस जीतने का मौका, जिसमें हम आपको लाइव प्रेडिक्शन बताते रहते हैं। जब हम लाइव Match आपको दिखाते हैं, उसमें 6 ओवर, 10 ओवर, 15 ओवर और 20 ओवर पर हम आपको लाइव प्रेडिक्शन बताते रहते हैं और साथ साथ आपको भी मौका देते हैं लाइव प्रेडिक्ट करने का और ढेर सारे कैश प्राइजेस जीतने का। तो दोस्तों, आज के इस Match में हम बात करने वाले हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो Match होने वाला है Thailand Women और Netherlands Women team के बीच में। इस Match की फुल Details हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए कहीं मत जाइए, इस लाइव के साथ जुड़े रहिए और एंड तक जरूर इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इसके बाद आपको इतनी सारी नॉलेज मिलने वाली है इन दोनों टीमों की, जहां आपने कहीं और इन नॉलेज को नहीं सुना होगा, क्योंकि Cash_Karle ही आपको इतनी ढेर सारी और डेप्थ में जाकर Details निकाल कर दिखाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज का जो Match है Thailand Women और Netherlands Women के बीच में Match होगा 26 नवंबर को 8:30 बजे शुरू हो जाएगा ये Match. और दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इन दोनों टीमों की फुल स्क्वाड के बारे में भी, हम एक एक प्लेयर के बारे में आपको डिटेल में बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्लेयर्स की स्क्वाड के साथ साथ। तो सबसे पहले हम लेने वाले हैं Netherland women team, Thailand women team. तो यहां पर आप देख सकते हैं कि कैप्टन है इसकी चाय वाई, जो कैप्टन है, बैटर हैं इस टीम की, और इसके अलावा इस स्क्वाड में शामिल है बूचथम, और इसके अलावा जो तीसरे जो खिलाड़ी हैं हमारे इसमें ऑलराउंडर हैं ये टीम की, Tippoch इनका नाम है और इसके अलावा दूसरी ऑलराउंडर का नाम है सी सुथरंग और इसके अलावा दूसरे खिलाड़ी आते हैं जो बैटर हैं और उनका नाम है छांतम, एन छांतम इन्हें जाना जाता है इस नाम से। और इसके अलावा विकेट कीपर की बात करें तो इस टीम के विकेट कीपर हैं नानापद और ये बैटर भी हैं। इसके अलावा चलते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ जो हैं ओनिचा, जो कि ऑलराउंडर है, यानी कि तीसरी ऑलराउंडर है इस टीम की। और इसके अलावा इस टीम के स्क्वाड में शामिल है Suleeporn Laomi जो कि बॉलर हैं इसकी टीम की, थाईलैंड की। और इसके अलावा हैं एक और ऑलराउंडर इस टीम में जिनका नाम है Rosenan Kanoh. और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम आपको बता रहे हैं पूरी की पूरी स्क्वाड जो कि इस गेम को खेलने के लिए उतरने वाली है मैदान पर। दूसरे खिलाड़ी की हम बात करें तो इसमें बॉलर शामिल हैं थिपच्चा और दूसरे जो बॉलर हैं उसका नाम है माया। और इसके अलावा स्क्वाड में शामिल है नाथिता और ऑलराउंडर की भरमार है इस टीम में, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ऑलराउंडर है अफी सारा भी इसमें शामिल हैं और इसके अलावा है बैटर सुवानान। तो ये है थाईलैंड विमेन टीम की फुल स्क्वाड आपने देखी जिसमें भरे पड़े हैं ढेर सारे ऑलराउंडर्स। और ऑलराउंडर्स जिस टीम में होते हैं उस टीम का दोस्तों पलड़ा भारी ही होगा, जैसा कि आपने देखा होगा दूसरी टीमों में भी। अब हम बात करते हैं नीदरलैंड विमेन टीम के स्क्वाड की। तो यहां पर आप देख सकते हैं कैप्टन है सीगर्स जो कि बैटर हैं, विकेट कीपर भी हैं। इसके अलावा दूसरे खिलाड़ी हैं हमारे बी डी लेडे और इसके अलावा आती हैं Robine Rijke जो कि बैटर हैं टीम की। और इसके अलावा स्क्वाड में शामिल है Hannah Landheer और ऑलराउंडर के तौर पर इस टीम में, इस स्क्वाड में लिया गया है बोलेमैन को और बॉलर है लिंच। इसके अलावा Iris Zwilling जो कि बॉलर हैं टीम की, उन्हें भी स्क्वाड में शामिल किया गया है। और इसके अलावा Silver Siegers जो कि बॉलर हैं और बॉलर के तौर पर Caroline de Lange को भी लिया गया है। और इसके अलावा बॉलर्स यानी कि आप देख सकते हैं ढेर सारे बॉलर्स की भरमार है इस टीम में। और Aph ओवरडिच को भी लिया गया है, जे वन विलेट को भी लिया गया है और स्क्वाड में शामिल है Annemijn van Beuge जो कि ऑलराउंडर है टीम की। और इसके अलावा थॉमसन जो कि एक और ऑलराउंडर खिलाड़ी है इस वेमेन टीम की और रॉबिन वान जो कि एक और ऑलराउंडर है। तो आप देख सकते हैं ऑलराउंडर्स और बॉलर से भरी पड़ी है नीदरलैंड की टीम। अब हम आपको बताएंगे टीम फॉर्म के बारे में दोस्तों। तो लास्ट फाइव मैचेस के बारे में हम डिस्कशन करेंगे यहाँ पर, ईच एंड एवरी स्टेट्स आपको बताएंगे। और हाँ, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, क्योंकि Cash_Karle के अलावा इतनी डिटेल में जाके Details आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगी और ये Details आपको प्रिडिक्शन में भी बहुत हेल्प करती है, इसलिए लगातार हमारे इस लाइव के साथ जुड़े रहिए। अब टीम फॉर्म की हम बात करते हैं तो पहला मैच जो हुआ था थाईलैंड विमेन का, जो आप देख सकते हैं नीदरलैंड के साथ। इसमें थाईलैंड की जीत लगातार हुई थी, एक भी मैच इन्होंने नहीं हारा था। सबसे पहले मैच की हम बात कर लेते हैं जिसमें नीदरलैंड विमेन टीम ने 128 रन बनाकर पूरी ऑल आउट हो गई थी और थाईलैंड विमेन टीम ने निन्यानवे रनों से ये मैच जीत लिया था। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि बैट्समैन यहां पर जो थे, इसके स्टार बैट्समैन की अगर हम बात करें तो उसमें नाम है बीडी लेडे का, जिन्होंने 30 रन बनाए थे 34 बॉल पर, 5 चौके लगाए थे और इनकी स्ट्राइक रेट रही थी 88.24। और दूसरे जो बैट्समैन रहे स्टार वो थे एस कालिस, जिन्होंने बावन बॉलों पे 19 रन बनाए थे और स्ट्राइक रेट रही थी इनकी 36.54। इसके अलावा बात करें बैटर में लिया है रिचके को, जिन्होंने 36 बॉलों में 12 रन बनाए थे, दो चौके लगाए थे और 33.33 इनकी स्ट्राइक रेट रही थी। इसके अलावा है एफ ओवरडिच, जिन्होंने 10 बॉलों में 4 रन ही बनाए और इनके स्ट्राइक रेट की बात करें तो वो थी 40। और इसके अलावा एच सीगर्स जो कि कैप्टन है टीम के, उन्होंने 33 बॉलों में 32 रन बनाए थे, एक चौका इन्होंने लगाया था, छक्का लगाया था, तीन चौके लगाए थे और 96.97 की इनकी स्ट्राइक रेट रही थी। इसके अलावा है ज्विलिंग, जिन्होंने बीस बॉलों में सात रन बनाए थे और इनको रन आउट किया था बोछा थम ने और एक चौका इन्होंने लगाया था और स्ट्राइक रेट रही थी इनकी 35। इसके अलावा हम दूसरे खिलाड़ी को लेते हैं जो है ओस्ट्रोम, जिन्होंने सिर्फ चार बॉलें खेली लेकिन एक भी रन नहीं बनाया। इसके अलावा थॉम्सन की हम बात कर लेते हैं। थॉम्सन ने 16 बॉलें खेली, सिर्फ छह रन बनाए, एक चौका लगाया और इनकी स्ट्राइक रेट थी 37.50। इसके अलावा जो दूसरे हमारे खिलाड़ी आते हैं वो हैं ई एन लिंच, जिन्होंने 10 बॉलों में 5 रन बनाए, एक चौका लगाया और इनकी स्ट्राइक रेट रही थी 50। इसके अलावा हम लेते हैं दूसरे खिलाड़ी जो आते हैं इस टीम के, वो थी सी डी लांगे, जो कि नॉट आउट रही, 9 बॉलें खेली लेकिन एक भी रन नहीं बना पाई टीम के लिए। और जो दूसरे खिलाड़ी हैं एच लांधेर, इन्होंने भी सात बॉलें खेली लेकिन सिर्फ एक ही रन बनाकर ये बोल्ड हो गई थी और इनकी स्ट्राइक रेट थी 14.29। तो ये थी पहले मैच की बात। अब हम दूसरे मैच की तरफ बढ़ते हैं, जो दूसरा मैच नीदरलैंड विमेन और थाईलैंड के बीच में हुआ था। इसके अंदर आप देख सकते हैं एक सौ अड़सठ रन बनाकर नीदरलैंड की टीम ऑल आउट हो गई थी और इस मैच में भी थाईलैंड विमेन टीम ने जीत दर्ज की थी पूरे आठ रनों से। तो यहां पर आप इसके स्टैट्स देख सकते हैं। बैटर के हम बताते हैं बात आपको, जैसा कि आप देख सकते हैं बीडी लीडे ने अड़सठ बॉलें खेली, सैंतीस रन बनाए, तीन चौके लगाए और इनकी स्ट्राइक रेट रही थी 54.41।
इसके अलावा एस कालिस ने बनाए इक्यानवे बॉलों में चौवन रन और पांच चौके इन्होंने लगाए और स्ट्राइक रेट थी 59.34। और जेवी विएट ने जो गेम खेला वो हम आपको बताते हैं। सात बॉलों में उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक रन बनाया और 14.29 इनकी स्ट्राइक रेट रही। आर रिजके की अगर हम बात करें तो आर रिजके ने सिर्फ दो बो, दो बॉलें खेली और इनका जो आप परफॉर्मेंस देख सकते हैं वो देख सकते हैं, बताने लायक भी नहीं है। इसके अलावा जो दूसरे कैप्टन की बात अगर हम करें एच सीगर्स की, जो कैच आउट हो गई थी और इन्होंने तेरह बॉलों में पांच रन बनाए और 38.46 इनकी स्ट्राइक रेट रही। आई ज्विलिंग की अगर हम बात करें तो इन्होंने 40 बॉलें खेली लेकिन रन बनाए सिर्फ 18, एक चौका लगाया और 45 इनकी स्ट्राइक रेट रही थी। एफ ओवरडिच की हम बात करें तो इन्होंने 46 बॉलें खेली, 28 रन इन्होंने अपनी टीम के लिए बनाए, चार चौके लगाए और स्ट्राइक रेट रही 60.87। इसके अलावा एन लिंच की हम बात कर लेते हैं। एन लिंच ने सिर्फ एक बॉल खेली और जीरो रन बनाए और कैच आउट हो गए थे, लाओमी ने कैच आउट किया था इन्हें। इसके अलावा बोलमैन को हमने लिया है, इन्होंने सिर्फ पांच बॉलें खेली और पांच बॉलों में पांच रन बनाए और एक चौका इन्होंने लगाया, स्ट्राइक रेट रही 100। सीडी लांग की बातें करें तो हम इन्होंने सिर्फ और सिर्फ दो ही बॉलें खेली अपनी टीम के लिए और उसमें भी रन नहीं बना पाए ये। तीसरे मैच की तरफ हम बढ़ते हैं तो आप ये देख सकते हैं तीसरे मैच के अंदर ये दोनों टीमों के बीच में जो मैच खेला गया था उसकी हम Details हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर थाईलैंड विमेन टीम का पलड़ा ज्यादा भारी है क्योंकि लगातार इसने सारे मैच जीते थे। वहीं नीदरलैंड की अगर हम बात करें तो नीदरलैंड ने सारे मैच हारे हैं। तो ये तीसरा मैच आप देख पा रहे हैं, 134 रन पर ऑल आउट हो गई थी नीदरलैंड विमेन टीम और थाईलैंड विमेन टीम ने 100 रनों से, जी हां सही सुना आपने, 100 रनों से इस मैच में जीत दर्ज की थी। आप देख सकते हैं थाईलैंड विमेन टीम ने 243 रन बनाए थे 9 विकेट के नुकसान पर। और यहां पर आप देख सकते हैं बैटर की अगर हम बात करें किस तरह से बैटिंग की थी इन्होंने यहां पर, तो बीडी लीडे जो कि विकेट कीपर हैं वो रन आउट हो गई थी और इन्होंने रन बनाए थे बासठ बॉल खेल के 33 रन अपनी टीम को दिए, एक चौका लगाया, स्ट्राइक रेट थी 53.26। इसके अलावा एस कालिस की अगर हम बात करें तो इन्होंने बयालीस बॉलें तो खेली लेकिन बनाए सिर्फ 12 रन और एक चौका लगाया, स्ट्राइक रेट रही इनकी 28.57। आर रिजके की हम बात करें तो इन्होंने चार बॉलें खेली, सिर्फ एक रन बनाए और इनकी स्ट्राइक रेट रही 25। जेवी विलियट की बात करें तो हम इन्होंने 36 बॉलों पे 12 रन बनाए और एच सीगर्स यानी कि कैप्टन जो रही टीम की, इन्होंने 35 बॉलें खेलकर 28 रन अपनी टीम को दिए और एक चौका लगाया मात्र और इनकी स्ट्राइक रेट की बात करें तो वो रही 80। इसके अलावा आई ज्वेलिंग की हम बात करें तो उन्होंने सिर्फ एक बॉल खेली और बिल्कुल भी रन नहीं बनाए अपनी टीम के लिए और लगातार अपनी फॉर्म से जूझ रही हैं ये। इसके अलावा एफ ओवरडिच की हम बात करें जिन्होंने 14 बॉलें खेली और 5 रन बनाए अपनी टीम के लिए।
जी बोलेमैन का हम अगर गेम आपको दिखाएं तो उन्होंने पांच बॉलों में सिर्फ दो रन बनाए हैं, 14 की स्ट्राइक रेट रही। Eva Lynch की हम बात करें जो स्टम्प्ड आउट हो गई थी और इनको स्टम्प्ड आउट किया था कैम चोम्पू ने, जिन्होंने 26 बॉलों में आ, इन्होंने जो रन बनाए थे वो थे 26 बॉलों में 15 रन और एक चौका इन्होंने लगाया था। 57.69 इनकी रेट रही थी, स्ट्राइक रेट। और अब हम बात करेंगे दूसरे खिलाड़ियों की, दूसरे मैच की। अगर हम आपको Details में दोस्तों यहाँ पर आपको हर एक मैच की Details हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, जिससे कि आप देख सकें कि किस तरह से खिलाड़ी गेम खेल रहे हैं, किस तरह से वो अपनी फॉर्म में चल रहे हैं। दूसरे मैच की अगर हम बात करें तो थाईलैंड का जो यूएसए से मैच हुआ था, इसकी हम आपको फुल Details यहां पर बताने वाले हैं। यहां पर थाईलैंड विमेन टीम ने चौरानवे रन बनाए थे एक विकेट के नुकसान पर और थाईलैंड विमेन टीम ने जीत दर्ज की थी नौ विकेट से इस मैच में। तो बैट्समैन की अगर हम बैटिंग की बात करें इस गेम की, तो यहां पर आप देख सकते हैं एस टिपोश ने बनाए थे छियालीस बॉलों में उनतीस रन और डीएन ने बनाए थे तिरपन बॉलों में 48 रन। इसके अलावा बात करें हम बोचथम की, जिन्होंने सिर्फ तीन बॉलें खेली और दो दो रन बनाए अपनी टीम के लिए। इसी के साथ बढ़ते हैं हम दूसरे मैच की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम दूसरा मैच आपको दिखा रहे हैं, फुल Details यहाँ पर आपके सामने हैं। तो यहाँ पर जो दूसरा मैच हुआ था वो हुआ था बांग्लादेश विमेन टीम के साथ थाईलैंड का, जिसमें 132 रन बनाए थे दो विकेट के नुकसान पर थाईलैंड ने, और थाईलैंड विमेन टीम ने जीत दर्ज की थी 16 रनों से इस मैच में। बैटिंग किस प्रकार रही वो हम आपको दिखाते हैं। एस टिपोश ने बनाए थे 113 बॉलों में उनहत्तर रन और इसके अलावा डीएन ने बनाए थे उनहत्तर बॉलों पे सैंतीस रन। इसके अलावा बात करें विकेट कीपर रहे इन टीम के एन कोंचारिकाई की, जिन्होंने 34 बॉलों में 14 रन बनाए थे। इसके अलावा चायवाई की बात करें जो नॉट आउट रही थी, इन्होंने बनाए थे 20 बॉलों में सिर्फ 5 रन अपनी टीम के लिए। बढ़ते हैं दूसरे मैच की तरफ। तो यहाँ पर अब हम बात करेंगे नीदरलैंड के जो भी लास्ट फाइव मैचेस रहे थे उनकी फुल Details हम यहाँ पर आपको भी देने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैच से हम शुरू करते हैं, जो मैच हुआ था नीदरलैंड विमेन टीम का थाईलैंड के साथ, और इसमें नीदरलैंड ने बनाए थे 128 रन पर पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी। इस मैच में भी थाईलैंड ने ही जीत दर्ज की थी निन्यानवे रनों से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटिंग किस तरह से रही थी इस मैच की। बीडी लीडे ने चौंतीस बॉलों में तीस रन बनाए थे, एस कालिस ने बनाए थे बावन पे उन्नीस, और आर रिचके की बात करें तो उन्होंने छत्तीस बॉलों में बारह रन बनाए थे, और एफ ओवर डिच की बात करें तो दस बॉलों में सिर्फ चार रन बनाए थे इन्होंने अपनी टीम के लिए। और कैप्टन यानी कि सीगर्स की बात करें तो उन्होंने बनाए थे 33 बॉलों में 32 रन, और Zwilling की बात करें तो 20 पे 7 रन बनाए थे इन्होंने, और आर वी ओस्ट्रोम की बात करें तो उन्होंने चार बॉलें खेली तो सही लेकिन एक भी रन नहीं बनाया, आप साफ साफ देख सकते हैं। ए एच थॉम्सन ने 16 बॉलों पे 6 रन बनाए, एक चौका लगाया। और एन लिंच की बात करें तो एन लिंच ने 10 बॉलों में पांच रन बनाए, 15 की स्ट्राइक रेट रही। सीडी लैंग की बात करें तो इन्होंने नौ बॉलें खेली लेकिन एक भी रन नहीं बनाकर दिए अपनी टीम को। और लांधेर की बात करें तो उन्होंने सात बॉलों में सिर्फ और सिर्फ एक रन बनाए अपनी टीम के लिए। बढ़ते हैं दूसरे मैच के स्टैट्स की तरफ। दोस्तों यहां पर हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से गेम खेला गया है, पूरा डिटेल में किस किस खिलाड़ी ने कितने रन बनाए हैं। तो आप लगातार आप देख सकते हैं दूसरे मैच की Details यहां पर आपके सामने हैं, जो नीदरलैंड का हुआ था थाईलैंड विमेन टीम के साथ। एक सौ अड़सठ पर ऑल आउट हो गई थी टीम और यहां पर आप देख सकते हैं बैटिंग किस तरह से रही थी। बीडी लीडे ने बनाए थे अड़सठ बॉलों में सैंतीस रन, एस कालिस ने बनाए इक्यानवे पे चौवन रन, जेबी विलेट की बात करें तो इन्होंने बनाए थे सात बॉलों में सिर्फ और सिर्फ एक रन अपनी टीम के लिए। आर रिचके की बात करें तो दो बॉलें खेली इन्होंने लेकिन रन एक भी नहीं बनाए। और सीगर्स की बात करें तो सीगर्स ने तेरह बॉलों पे सिर्फ पांच रन बनाकर दिए अपनी टीम को। ज्विलिंग ने चालीस बॉल खेल के अठारह रन बनाए और एफ ओवरडिश ने छियालीस बॉलों में अट्ठाईस रन बनाए। इयन लिंच की बात करें तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक ही बॉल खेली और एक भी रन नहीं बनाया। और जी बोलेमैन की बात करें तो उन्होंने पांच बॉलों पे सिर्फ पांच रन अपनी टीम को बनाकर दिए। इसके अलावा सीडी लैंग की बात करें तो उन्होंने भी दो बॉलें खेली लेकिन रन एक भी नहीं बनाया और एच लांधे ने भी दो बॉलें खेली लेकिन रन एक भी नहीं बनाया। तो यहां पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सा खिलाड़ी फॉर्म में चल रहा है, कौन सा नहीं चल रहा है। हम फुल Details में आपको जाकर दिखा रहे हैं कि किस खिलाड़ी ने कितने रन बनाए। तीसरे मैच की तरफ बढ़ते हैं जहां पर आयरलैंड विमेन टीम का जो मैच हुआ था नीदरलैंड विमेन टीम के साथ, इसमें आयरलैंड ने एक सौ अट्ठासी रन बनाए थे दो विकेट के नुकसान पर और आयरलैंड ने जीत दर्ज की थी आठ विकेट से। यहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से बैटिंग रही थी। एल पॉल ने तिरसठ पर सत्ताईस रन बनाए। जी लुइस की बात करें तो इन्होंने बनाए थे अट्ठानवे बॉलों पर बानवे रन। और एमी हंटर की बात करें तो उन्होंने पचास बॉलों में तिरपन रन बनाए और एल डिलने की बात करें तो इन्होंने तीन बॉलों में सिर्फ चार रन बनाए और एक चौका इन्होंने अपनी टीम के लिए दिया। और दूसरे मैच की तरफ हम बढ़ते हैं और यहाँ पर ये जो मैच हुआ था आप देख सकते हैं नीदरलैंड विमेन टीम का आयरलैंड विमेन टीम के साथ, और इसमें नीदरलैंड ने एक सौ सत्ताईस रन बनाए थे, पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी। बैटिंग की बात करें तो बीडी लीडे ने बनाए चार बॉलों में छह रन और एएसवी बोग की बात करें तो इन्होंने अट्ठावन बॉलों पे छब्बीस रन बनाए। जे पोस्ट ने बनाए बयालीस पे पंद्रह और आर रिचके ने तेईस बॉलों में इक्कीस रन बनाए। जे वी विलेट ने बनाए उनतीस बॉलों में बीस रन। ज्विलिंग ने सत्ताईस बॉलें खेली, सत्रह रन अपनी टीम को बनाकर दिए। एफ ओवरडिच की बात करें तो उन्होंने तीन बॉलें खेलकर एक रन बनाए। सी डी लैंग ने सात बॉलें खेलकर सिर्फ दो रन बनाए और इयन लिंच की बात करें तो उन्होंने दो बॉलें खेली, रन एक भी नहीं बनाए। और सीगर्स ने पांच बॉलें खेली, रन सिर्फ एक स्कोर किया। आईवीडी वोनिंग की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं आप सब तरफ जीरो ही जीरो यहाँ पर नजर आ रहा है। इन्होंने कुछ भी नहीं किया खास अपनी टीम के लिए, लेकिन not out रहे, ये गनीमत रही। तो अब बढ़ते हैं दूसरे मैच की तरफ। जैसा कि हम आपको बता रहे हैं खिलाड़ी टू खिलाड़ी फुल Details किस तरह से उन्होंने परफॉर्मेंस दी है आप देख सकते हैं। ये जो <clears throat> दूसरा तीसरा मैच था ये थाईलैंड विमेन टीम ने खेला था नीदरलैंड विमेन टीम के साथ।
और यहाँ पर हम आपको Details समझा रहे हैं, हर एक Details आपके सामने लेकर आ रहे हैं। और यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं हेड टू हेड की। तो लास्ट टेन मैचेस के हेड टू हेड हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। तो यहाँ पर इन दस मैचों में आप देख सकते हैं थाईलैंड विमेन टीम ने सिर्फ तीन मैच जीते हैं, जबकि नीदरलैंड विमेन टीम ने एक भी मैच नहीं जीता है दोस्तों। और यहाँ पर उन मैचों के बारे में फुल Details हम आपको बताएंगे। तो पहला जो मैच हुआ था वो हुआ था थाईलैंड और नीदरलैंड के साथ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस ग्राउंड पे ये मैच हुआ था उसकी भी हम आपको Details देंगे कि कितने मैच यहाँ पर हो गए हैं। तो पहले मैच की हम बात कर लेते हैं हेड टू हेड के, जो नीदरलैंड विमेन टीम का थाईलैंड विमेन टीम के साथ हुआ था। निन्यानवे रनों से थाईलैंड ने जीत दर्ज की थी इसमें। और यहाँ पर आप बैटिंग देख सकते हैं किस प्रकार रही है। बीडी लीडे ने चौंतीस बॉलें खेली, तीस रन बनाए और एस कालिस ने बनाए बावन बॉलों पे उन्नीस रन, are रिचके ने बनाए छत्तीस पे बारह और एफ ओवरडिश ने बनाए दस पे चार और सीगर्स ने बनाए तैंतीस बॉलों पे बत्तीस रन। और इसी तरह से आप दूसरे खिलाड़ियों को भी देख सकते हैं। ज्वेलिंग ने बनाए बीस बॉलें खेल के सात रन टीम के लिए, आरवी ने बनाए चार बॉलें खेली, जीरो रन बनाए। और एच थॉम्सन की बात करें तो उन्होंने सोलह बॉल खेल के सिर्फ छह रन अपनी टीम को दिए। एन लिंच ने दस में पांच रन ही बनाए। और सी डी लेंग की बात करें तो उन्होंने नौ बॉलें खेली तो सही, लेकिन एक भी रन नहीं बनाए। और एच लांधे ने सात बॉलें खेलकर सिर्फ एक रन बना के अपनी टीम को दिए। तो ये था वो first match head to head का। अब हम बढ़ते हैं दूसरे मैच की तरफ, जो बता रहे हैं हम आपको फुल डिटेल में कि किस तरह से ये मैच हुए थे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैच हुआ था थाईलैंड नीदरलैंड विमेन टीम का थाईलैंड विमेन टीम से। और यहाँ पर एक सौ अड़सठ रन पर ऑल आउट हो गई थी नीदरलैंड की टीम। थाईलैंड ने जीत दर्ज की थी आठ रनों से। और किस तरह से बैटिंग रही थी वो आप देख सकते हैं। बीडी लीडे ने बनाए अड़सठ बॉलों में सैंतीस रन इस मैच में। एस कालिस ने इक्यानवे बॉल खेलकर चौवन रन बनाए। जेबी विलेट ने बनाए सात बॉलों में एक रन और रिजके ने बनाए दो बॉलों में जीरो रन। सेगर्स ने बनाए तेरह पे पांच रन, जो कि कैप्टन है टीम की। ज्वेलिंग ने बनाए चालीस बॉलों में अट्ठारह रन। और एफ ओवरडिच की बात करें तो उन्होंने सिर्फ एक बॉल खेली और जीरो रन बनाए अपनी टीम के लिए। जी बोलेमैन की बात करें तो पांच बॉलों पे पांच रन इन्होंने अपनी टीम को बनाकर दिए। सी डी लेंग की बात करें तो इन्होंने दो बॉलें खेली तो सही, लेकिन जीरो हमेशा की तरह स्कोर किया। बहुत ही खराब फॉर्म से जूझ रही हैं ये खिलाड़ी अब इस टीम की। तीसरे मैच की तरफ हम बढ़ते हैं। लगातार हम आपको बताते जा रहे हैं कि किस तरह से खिलाड़ियों ने ये गेम खेला था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे मैच हम Details में आपको दे रहे हैं दोस्तों, और ये Details आपको कहीं नहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ मिलेगी तो मिलेगी कैश करले के प्लेटफॉर्म पर। अब आप देख सकते हैं तीसरे मैच यहाँ पर आपके सामने है। न्यूजीलैंड नीदरलैंड का थाईलैंड के साथ जो मैच हुआ था उसमें एक सौ चौंतीस पे ऑल आउट हो गई थी नीदरलैंड टीम और सौ रनों से थाईलैंड की टीम ने जीत दर्ज की थी यहाँ पर। और बीडी लीडे ने जो रन बनाए थे आप देख सकते हैं बासठ बॉलों में तैंतीस, एस कालिस ने बयालीस पे बारह, आर रिजके ने चार पे एक, जेवी विलियट ने छत्तीस पे बारह और एच सीगर्स की बात करें तो पैंतीस बॉलों पे अट्ठाईस रन इन्होंने टीम को दिए। ज्वेलिंग ने बनाए एक बॉल खेल के जीरो रन ओवर डिश ने बनाए 14 बॉल पे 5 रन और जी बोलमैन ने बनाए 5 पे 2, ई एन लिंच ने बनाए 26 पे 15 और एच लाधे ने बनाए 26 पे 10 और सी डी लेंग ने बनाए 19 बॉल खेल के सिर्फ 3 रन अपनी टीम के लिए। तो ये देख सकते हैं आप, पूरी मैच Details अभी हमने आपको दी है यहाँ पर। अब हम सीरीज स्टेट्स बताएंगे आपको ओडीआई की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थाईलैंड विमेन टीम और नीदरलैंड विमेन टीम की जो सीरीज स्टेट्स है, यहाँ पर थाईलैंड विमेन टीम ने <clears throat> 3 मैच लीड कर रहे हैं यहाँ पर और 0 मैच नीदरलैंड की टीम में आपको दिखाई दे रहे हैं साफ साफ। अब हम टीम कंपैरिजन भी आपको करके बताएंगे दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पर जो दोनों टीमें हैं नीदरलैंड और थाईलैंड, इनका टीम कंपैरिजन अब आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम ओवरऑल कंपैरिजन करके बता रहे हैं इन दोनों टीमों के बीच में। तो यहाँ पर आप मैच देख सकते हैं, दोनों ने 10-10 मैच खेले, जीते थाईलैंड ने 80% मैच जीते हैं, नीदरलैंड ने 0% मैच जीते हैं। और एवरेज स्कोर की बात करें तो थाईलैंड के रहे हैं एक सौ चौरासी और नीदरलैंड के रहे हैं एक सौ उनचास। और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो थाईलैंड ने बनाए हैं दो सौ सैंतालीस रन और नीदरलैंड ने बनाए हैं हाईएस्ट स्कोर एक सौ छियानवे। और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो थाईलैंड के रहे हैं तिरानवे और नीदरलैंड के रहे हैं तिरासी। तो ये है ओवरऑल कंपैरिजन इन दोनों टीमों का। अब हम आपको बताएंगे ऑन वेन्यू, यानी कि जिस ग्राउंड पे ये मैच खेला जा रहा है वहां पर इन दोनों टीमों का परफॉर्मेंस कैसा रहा था, दोनों का कंपैरिजन करके हम आपको बता रहे हैं। तो इस ग्राउंड पर इन दोनों टीमों का आमना सामना हुआ था, पहले भी 3 बार हो चुका है यहाँ पर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 बार इन मैच खेले गए इन दोनों टीमों के बीच में और जीतने के चांसेस किसके बने, थाईलैंड विमेन टीम के 100% जो तीनों मैच जीते हैं वो थाईलैंड विमेन टीम ने ही जीते हैं। नीदरलैंड को हार का सामना करना पड़ा तीनों बार। एवरेज स्कोर रहा है 215 थाईलैंड का और 143 रहा है नीदरलैंड विमेन टीम का। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 243 थाईलैंड का हाईएस्ट स्कोर रहा है, नीदरलैंड का रहा है एक सौ अड़सठ। और इसके अलावा बात करें लोएस्ट स्कोर की तो एक सौ छिहत्तर स्कोर रहा है थाईलैंड विमेन टीम का और 128 रहा है नीदरलैंड की टीम का। और अब हम आपको बताने वाले हैं इन तीनों मैचों के अंदर जो <clears throat> प्रेडिक्शन है, यहाँ पर खेलने का जो प्रेडिक्शन है, यहाँ पर आप ये देखिए कि हम आपको हर मैच का प्रेडिक्शन बताते हैं। तो यहाँ पर कौन सी टीम बैटिंग करके जो जीतने वाली है उसका भी हम आपको बताते हैं, बॉलिंग करके जीतने वाली है उसका भी हम आपको बताते हैं। तो आप देख सकते हैं ये तीनों मैच बैटिंग फर्स्ट करके 100% जीते गए हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो भी टॉस जीतने वाली टीम है वो सबसे पहले बैटिंग ही चूज करेगी। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर रहा है यहाँ पर 215 और सेकंड इनिंग में बनाए गए हैं 143 रन। हाईएस्ट जो टोटल रहे हैं यहाँ पर थाईलैंड वर्सेस नीदरलैंड टीम के, वुमेन टीम के, तो वो रहे हैं 243 पर 9 विकेट। और लोएस्ट टोटल रहा है यहाँ पर इन दोनों टीमों के बीच में 128 पर 10 all out Thailand women team के। लोएस्ट डिफेंड जो यहाँ पर रहे हैं इन दोनों टीमों के बीच में रहे हैं दो पर 9 विकेट। तो और यहाँ पर हम आपको अब लास्ट 10 मैचेस का पेस वर्सेस स्पिन में आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर इस ग्राउंड पर किसके चांसेस है। पेस मिलने के चांसेस है 58% और स्पिन के चांसेस है 42%। तो आप साफ-साफ देख सकते हैं, ये ग्राफिक्स के जरिए हम आपको दे रहे हैं फुल Details यहाँ पर। और रिसेंट मैचेस की अब बात करेंगे, जिस ग्राउंड पर मैच खेलने जाने वाला है वहां पर जो रिसेंट मैच हुए थे उनकी Details अब हम आपको दिखाएंगे दोस्तों। तो सबसे पहला मैच हुआ था थाईलैंड विमेन का नीदरलैंड विमेन टीम के साथ, जिसमें थाईलैंड ने जीत दर्ज की थी 99 रनों से। और इसके हम आपको फुल Details यहां पर दिखा रहे हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरह से यहां पर गेम खेला यहाँ के प्लेयर्स ने। तो बैटिंग की हम आपको बता देते हैं Details की। बीडी लीडे ने बनाए हैं 34 बॉलों पे 30 रन, एस कालिस ने बनाए 52 पे 19, आर रिचके ने बनाए 36 पे 12 और इसके अलावा एफ ओवरडिच की बात करें जिन्होंने 10 बॉलें खेलकर 4 रन दिए अपनी टीम को। एच सीगर जो कि कैप्टन हैं उन्होंने बनाए हैं 33 बॉलों पे 32 रन। तो ये है पहले मैच के Details. अब हम आपको बढ़ते हैं दूसरे मैच की तरफ। दोस्तों इसी के साथ लगातार हम आपको बता रहे हैं कि कैश कर ले आपके लिए ढेर सारे कैश प्राइजेस लेकर आता रहा है, इसीलिए लगातार हमारे लाइव के साथ बने रहिए। यहाँ पर हम आपको देते हैं फुल Match prediction के साथ साथ आपको लगातार लाइव प्रिडिक्शन भी देते हैं। मैच के अंदर हम आपको बताते हैं कितने ओवर में कितने रन बनाने वाली बैटिंग करने वाली टीम, और अगर आपका लाइव आपका प्रिडिक्शन हमारे से मैच हो जाता है, एक्यूरेट प्रिडिक्शन अगर आप देते हैं तो हम आपको देते हैं उसके बदले में ढेर सारे कैश प्राइजेस। बढ़ते हैं दूसरे मैच की तरफ। तो ये मैच आप देख सकते हैं नीदरलैंड का हुआ था थाईलैंड के साथ और इसमें जीत दर्ज की थी थाईलैंड ने 8 रनों से। बैटिंग किस तरह से रही वो हम आपको बता देते हैं। बीडी लीडे ने बनाए 68 पे 37, एस कालिस ने बनाए 91 पे 54, जेबी विलेट ने बनाए 7 पे 1 और आर रिचके ने 2 बॉलें खेली 0 रन बनाए। और इसके अलावा सीगर्स की बात करें जिन्होंने 13 बॉलों में 5 रन बनाए और Zwilling ने 40 में 18 रन बनाए, एफ ओवरडिश ने बनाए 46 पे 28, एन लिंच ने बनाए सिर्फ एक बॉल खेल के 0 रन। और जी बोलमैन की बात करें 5 बॉलों पे 5 रन, सी डी लिंग ने 2 बॉलों पे 0 रन बनाए। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से बैटिंग की गई इस मैच में। एच लांधेर की बात करें तो कुछ खास नहीं करके दिखाया इन्होंने अपने खिलाड़ियों के लिए। और इसके अलावा तीसरे मैच की बात करें तो नीदरलैंड का जो मैच हुआ था थाईलैंड का तीसरा मैच, इसमें नीदरलैंड ने 134 रन बनाए और 10 पूरे के पूरे विकेट दे दिए अपने। और थाईलैंड ने जीत दर्ज की थी 100 रनों से, बहुत बड़ी जीत दर्ज की थी थाईलैंड ने। बीडी लीडे के आप देख सकते हैं 62 बॉलों पे 33 रन, एस्कालिस ने बनाए 42 पे 12, आर रिचके ने 4 बॉलें खेली लेकिन 1 रन बनाए अपनी टीम के लिए। जेवी विलेट ने 36 पे 12 रन बनाए। एस सीगर्स की बात करें जो कि कैप्टन है टीम की, उन्होंने बनाए 35 पे 28 रन। तो यहाँ पर हम आपको हर एक खिलाड़ी का परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं लगातार। Zwilling की बात करें तो उन्होंने सिर्फ एक बॉल खेली और 0 रन बनाए अपनी टीम के लिए। एफ ओवरडिश ने बनाए 14 पे 5। बोलमैन की बात करें इन्होंने 5 पे 2 रन बनाए अपनी टीम के लिए।
इयन लिंच की बात करें तो 26 पे 15 रन बनाए और लांधेर की बात करें तो 26 पे 10 रन बनाए इन्होंने और सीडी लेंग ने बनाए थे बहुत ही मामूली रन, आप देख सकते हैं चार्ट में। तो ये थे तीनों मैच जो अभी हमने आपको बताए, इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए थे इसी ग्राउंड पर जहां पर अभी ये रिसेंट मैच भी खेले जाने वाला है। तो दोस्तों अब हम आपको बताएंगे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, यानी कि इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अब हम आपको दिखाने वाले हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे फैंटेसी 11। तो दोस्तों हम आपको दिखा रहे हैं कि फैंटेसी 11 यानी कि Dream 11 में आप कौन-कौन से प्लेयर को पिक कर सकते हैं। तो टॉप पिक में आप देख सकते हैं विकेट कीपर में आप ले सकते हैं बीडी लिडे को, और बैट्समैन की अगर हम बात करें तो बैट्समैन में तीन बैट्समैन आप ले सकते हैं, एन चाय वाई को ले सकते हैं, एन चांथब को ले सकते हैं, एस कालिस को ले सकते हैं। और इसके अलावा आप ऑलराउंडर की तरफ अगर आप जाते हैं तो ऑलराउंडर में आप किसको पिक कर सकते हैं, आप देखिए ओ कामचोम को ले सकते हैं, एस टिपोच को ले सकते हैं और आई Zwilling को ले सकते हैं। तो ये तो हुई ऑलराउंडर की बात। अब बॉलर की बात करें तो बॉलर में आप ले सकते हैं एस लाओमी को, टी पुट्टा को, ई नाइन के को और एच लांधर को। तो आप ये देख सकते हैं कि ये है पूरी की पूरी Dream 11 team जो आप पिक कर सकते हैं अपने गेम के लिए। अब हम आपको बताएंगे हर एक खिलाड़ी की फुल Details. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं फैंटेसी पॉइंट्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फैंटेसी पॉइंट्स हम आपको बता रहे हैं। तो आप Suleeporn Laomi की आप देखिए फैंटेसी पॉइंट्स रहे हैं 340 तीन इनिंग्स में। Iris Zwilling के जो फैंटेसी पॉइंट्स है वो है 301 तीन इनिंग्स में। और Nattakan Chantam की बात करें तो इन्होंने दो सौ पिचासी पॉइंट्स बनाए हैं तीन इनिंग्स में। और एवा नाइन के लिंच की बात करें तो 228 पॉइंट्स बनाए हैं इन्होंने। और इसके अलावा टिपोच के जो पॉइंट्स है वो रहे हैं 226। तो ये हैं फैंटेसी पॉइंट्स। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं चांथम के जो फैंटेसी पॉइंट्स रहे हैं वो हैं 199 और बी डी लीडे के 100 रन रहे हैं। इसके अलावा चायवाई की जो फैंटेसी पॉइंट्स रहे हैं वो है 90 और इसके अलावा हैं कालिस जिनके फैंटेसी पॉइंट्स रहे हैं 85 और इसके अलावा है Rosenan Kanoh जिन्होंने रन बनाए हैं 70। यानी कि आप ये देखिए इनके ये जो फैंटेसी पॉइंट्स हैं इसके साथ साथ हम आपको रन्स भी बता रहे हैं कि कितने रन इन्होंने बनाए। यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा मोस्ट रन बनाने की जो आप देख पा रहे हैं सबसे बैट्समैन सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले यही हैं। अब हम बात करेंगे मोस्ट विकेट्स की, किसने लिए सबसे ज़्यादा विकेट्स, तो लाओमी ने लिए 9 विकेट और Iris Zwilling की बात करें तो उन्होंने लिए 8 विकेट। ओनिचा की बात करें तो इन्होंने 6 विकेट झटके।
Eva Lynch की बात करें तो 6 विकेट इन्होंने भी लिए और टिपोच ने लिए 5 विकेट। तो ये थे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बॉलर्स। और इसके अलावा हम बात करेंगे अब मोस्ट सिक्सेस की, तो छक्के लगाने वाले में सबसे पहले आ रही हैं चांथम जिन्होंने 3 सिक्सेस लगाए और इसके अलावा सीगर्स जो कि कैप्टन है टीम के, उन्होंने एक छक्का लगाया तीनों इनिंग में मिलाकर। अब हम बात करेंगे हाईएस्ट स्कोर की, तो हाईएस्ट स्कोर बनाने में सबसे अव्वल नंबर पर है चांथम जिन्होंने 102 रन बनाए तीनों इनिंग में और इसके अलावा है चाय वाई जिन्होंने 65 रन बनाए, चांथम ने बनाए 55 रन, कालिस ने बनाए 54 रन और Nattakan Chantam ने बनाए 42 रन। तो ये हैं हाईएस्ट स्कोरर। और बेस्ट स्ट्राइक रेट अब हम आपको दिखाएंगे, तो बेस्ट स्ट्राइक रेट में आप देखिए Rosenan Kanoh की स्ट्राइक रेट रही है 80.60, 88.60, Heather Siegers की रही है 80.24 और इसके अलावा चांथम की रही है 69.58 और चायवाई की रही है 63.82 और टिपोच की रही है 61.01। तो ये है बेस्ट स्ट्राइक रेट वाले प्लेयर्स। बेस्ट इकोनॉमी रेट किसकी रही है वो हम आपको दिखा रहे हैं। टिपोच की रही है 2.86, ओनिचा की रही है 3.03 और Thipatcha Putthawong की रही है 3.15 और नटाया की रही है 3.29, Suleeporn की रही है 3.37। बेस्ट फिगर्स की हम बात कर लेते हैं तो लाओमी ने 26 रन देकर 4 विकेट लिए, टिपोच ने दिए 15 रन लेकर 3 विकेट, ओनिचा ने लिए 35 रन देकर 3 विकेट और लाओमी ने लिए 43 रन देकर 3 विकेट और टिपोच ने लिए 17 रन देकर 2 विकेट। तो ये देखे आपने सबसे best figures of the match. और यहाँ पर अब हम आपको देने वाले हैं एक ऐसी Details, तो आप देख सकते हैं लगातार हम आपको Cash_Karle पर खिलाड़ी टू खिलाड़ी each and every match to match each and every information आपको बता रहे हैं दोस्तों। और अब हम यहाँ पर आपको टीम एनालिसिस करके बताएंगे। लास्ट 5 मैचेस पर ये एनालिसिस डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आप देखिए बैटिंग और बॉलिंग की बात करें फ्रंट की तो थाईलैंड का इसमें मजबूत दिखाई दे रही है, नीदरलैंड वीक है थाईलैंड से। मिडिल ऑर्डर की बात करें, टीम ओपनिंग की पहले बात कर लेते हैं। टीम ओपनिंग के अंदर थाईलैंड बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसके अलावा मिडिल ऑर्डर भी थाईलैंड का स्ट्रॉन्ग है, नीदरलैंड का वीक है। बैटिंग डेप्थ की बात करें तो वो भी थाईलैंड का स्ट्रॉन्ग है, नीदरलैंड उसमें भी वीक है। पेस बॉलिंग में थाईलैंड थोड़ी सी कमज़ोर है, पेस बॉलिंग नीदरलैंड की स्ट्रॉन्ग है। इसके अलावा स्पिन बॉलिंग की बात करें तो थाईलैंड इसमें मजबूत दिखाई दे रही है और नीदरलैंड बहुत ही एवरेज इसके अंदर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थाईलैंड की टीम का पलड़ा ज़्यादा भारी है हमेशा की तरह, जैसा कि इन्होंने पिछले मैच में भी जीत दर्ज की है। तो यहाँ पर उम्मीद लगाई जा रही है कि इस बार भी यही मैच जीतने वाली है।
तो दोस्तों अब हम आपको बताएंगे कि ये जो 11 खिलाड़ी, यानी कि हम दोनों टीमों की बात करें तो ये जो 22 खिलाड़ी खेलने वाले हैं इनकी परफॉर्मेंस हम आपको बताएंगे, रीसेंट परफॉर्मेंस में कैसे रहे हैं। तो पहले लेते हैं चायवाई को, जिनकी रीसेंट परफॉर्मेंस हम आपको दिखा रहे हैं ओवरव्यू में। आप देख सकते हैं किस तरह से इन्होंने रन बनाए, टॉप प्लेयर में भी इनका नाम आया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने भी मैचेस इन्होंने खेले बहुत ही बढ़िया इन्होंने गेम खेल के दिखाया। बढ़ते हैं हम दूसरे इनके ओवरव्यू तो आपने देख ही लिया है। आप ये देख सकते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 42 नंबर पे इन्होंने रैंक भी किया है। और इसके अलावा अगर इनके टी ट्वेंटी करियर की, ओडीआई के करियर की बात करें तो 11 मैच में 10 इनिंग के अंदर 334 रन बनाए, उन्होंने 100 रन अपने बेस्ट दिए हैं, एक सेंचुरी मारी है, दो फिफ्टीज मारी है। स्ट्राइक रेट रही है 62.66, एवरेज है आप देख सकते हैं किस तरह से कि एवरेज भी इनका काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है। दूसरे हैं नटाया, जिनका ओवरव्यू आप देख सकते हैं किस तरह से रहा है। और 12 नंबर पर ऑलराउंडर के नंबर पे आप ये हैशटैग के साथ ट्रेन कर चुकी हैं। और इनके ओडीआई की हम बात करें तो 11 मैच के अंदर 9 इनिंग खेली हैं, 123 रन बनाए हैं, चौवन इनका बेस्ट स्कोर रहा है। 100 इन्होंने एक भी नहीं लगाई, 50 एक बार लगाई है, स्ट्राइक रेट है 60.89। बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरे खिलाड़ी हैं बोछंतम, जिनका आप पूरा ओवरव्यू यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से रह के गया है। और यहाँ पर हम खिलाड़ी टू खिलाड़ी आपको Details बता रहे हैं किस तरह से इनका करियर रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए टिपोच का करियर काफ़ी अच्छा रहा है, आप देख सकते हैं सामने ऑलराउंडर है टीम की। 11 मैचों में ओडीआई में इन्होंने 10 इनिंग के अंदर 245 रन बनाए हैं, 69 इनका बेस्ट रहा है और 50 इन्होंने एक बार लगाई है, 100 एक बार भी नहीं लगाई। स्ट्राइक रेट है इनकी 52.58। इसके अलावा हम बात करते हैं दूसरे खिलाड़ी की चानिंदा की, जिनका आप ओवरव्यू अभी हम आपको दिखाने वाले हैं। ये देखिए आप इनका ओवरव्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं। इनका जो टोटल मैच इन्होंने खेले हैं, इनमें 25 रन बनाए हैं तीन इनिंग्स के अंदर। स्ट्राइक रेट है इनकी 59.52, एवरेज इनका 8.33। तो ये है इनका <clears throat> ओवरऑल करियर। तो यहाँ पर आपको दोस्तों इससे मदद मिलती है कि आप किस खिलाड़ी को लेना चाहते हैं अपनी Dream 11 के अंदर, तो आप फुल इनकी Details यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा दूसरे जो खिलाड़ी हैं वो हैं चांथम, जिनका ओवरऑल व्यू आप देख पा रहे हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरह से इन्होंने मैच में रन बनाए, 135 पे 102, 14 पे 4, 11 पे 6। अगर इनके ओडीआई करियर की बात करें तो सात मैचों की सात इनिंग में दो सौ छिहत्तर रन बनाए और 102 इनका बेस्ट रहा। एक बार सेंचुरी लगाई, 50 भी एक बार लगाई और स्ट्राइक रेट है 63.16। दूसरे खिलाड़ी की तरफ बढ़ते हैं हम। अब दूसरे खिलाड़ी हमारे आ रहे हैं, विकेट कीपर हैं ये और नानापत इनका नाम है। और इनकी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं किस तरह से रही है। और इनके ओडीआई करियर की अगर हम बात करेंगे तो ओडीआई में इन्होंने 11 मैच खेले हैं और दस इनिंग्स के अंदर इन्होंने एक सौ नवासी रन बनाए हैं, सैंतालीस रन इनका बेस्ट रहा है। इसके अलावा बढ़ते हैं हम दूसरे खिलाड़ी की तरफ। तो इस तरह से हम सारे खिलाड़ियों की Details दोस्तों हम आपको दे रहे हैं और ये Details आपको कहीं नहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ मिलेगी तो कैश करले पर मिलेगी। और ये आ गई हमारे दूसरे खिलाड़ी ओनिचा, जिन जो भी ऑलराउंडर है टीम की, और आप देख सकते हैं किस तरह से इन्होंने रन बनाए, कुछ खास नहीं है, लेकिन ओडीआई के ग्यारह मैचों में इन्होंने सात इनिंग में उनसठ रन बनाए हैं, सोलह इनका बेस्ट रहा है। तो ये है इनका छोटा सा <clears throat> ODI career. बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ। तो दूसरे खिलाड़ी हमारे आ रहे हैं ओनीचा, जिन्होंने बनाए, ये भी ऑलराउंडर है टीम के। और इसके अलावा हम बात करते हैं Suleeporn Laomi की, जो बहुत ही बढ़िया खिलाड़ी हैं, right arm leg break bowler हैं और किस तरह से इनका ग्राफ रहा है आप देख सकते हैं। ओडीआई की हम बात कर लेते हैं, ग्यारह मैचों में ग्यारह इनिंग में सोलह विकेट लिए हैं और छब्बीस पे चार इनका बेस्ट रहा है। तो ये है लाओमी का करियर। और इसके अलावा हम लेते हैं कानोह को, जो कानोह का जो रीसेंट फॉर्म है आप देख सकते हैं किस तरह से रहा है। और इनके ओडीआई के अगर बैटिंग करियर की बात करें तो सात मैचों में चार इनिंग के अंदर इकहत्तर रन इन्होंने टोटल बनाए हैं और अड़तीस इनका बेस्ट रहा है। और आप देख सकते हैं कि इनकी स्ट्राइक रेट रही है छियासी पॉइंट पाँच नौ। बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ। तो ये दूसरे खिलाड़ी हमारे आ गए हैं पुटावोंग, जो कि लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलर हैं और रिसेंट करियर आप इनका देख सकते हैं। ओडीआई की बात करते हैं, ग्यारह मैच के ग्यारह इनिंग में नौ विकेट इन्होंने लिए हैं और अट्ठारह पे पाँच इनका बेस्ट रहा है। इकोनॉमी रेट रही है इनकी टू पॉइंट नाइन सेवन। तो ये हैं हमारे खिलाड़ी दर खिलाड़ी, हम आपको जो स्टैट्स बता रहे हैं फुल। माया की बारी आ गई है। माया ने उनका अगर हम ओवरव्यू देखें तो इस तरह से इन्होंने रन बनाए हैं। ओडीआई की बात कर लेते हैं, छह मैचों की पांच इनिंग में दो विकेट इन्होंने लिए हैं, चौबीस पे एक इनका बेस्ट रहा है और सिक्स पॉइंट जीरो जीरो इनकी इकोनॉमी रेट रही है। दूसरे जो खिलाड़ी आते हैं अब हमारे वो आ रहे हैं बोन सुखम, जिन्होंने ओडीआई में सिर्फ एक मैच खेला है और अभी तक जीरो एक, एक मैच खेला है, जीरो विकेट लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि इनका करियर तो अभी सिर्फ शुरू ही हुआ है। दूसरे खिलाड़ी की तरफ बढ़ते हैं, वो हैं खियातो, जो कि राइट हैंडेड बैटर है टीम के, और इनके जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर की बात करें तो एक मैच इन्होंने खेला है और एक एक ही मैच में उन्होंने को अपना खाता तक नहीं खोला है। अब बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ। दूसरे खिलाड़ी हमारे आ रहे हैं नीदरलैंड टीम की। दोस्तों अभी हमने आपको बताया थाईलैंड टीम के, अब हम बात करेंगे नीदरलैंड टीम के हर एक खिलाड़ी के फॉर्म की। तो सबसे पहले लेते हैं सीगर्स को, जो कि कैप्टन है टीम के, विकेट कीपर बैटर भी हैं और इस तरह से उनका करियर रहा है। आप देख सकते हैं ओडीआई के फाइव मैचेस में फाइव इनिंग्स के अंदर एटी फाइव रन बनाए हैं, थर्टी टू इनका बेस्ट रहा है।
बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ जो हैं डिलीडे, बी डिलीडे, जो कि विकेट कीपर बैटर हैं और बहुत ही बढ़िया खिलाड़ी हैं टीम की। ओडीआई करियर की इनकी बात करते हैं, बैटिंग करियर अभी हम आपको दिखाते हैं। तो बैटिंग करियर इनका इस तरह से रहा है, आठ मैचों में आठ इनिंग में दो सौ पचानवे रन बनाए दोस्तों इन्होंने और सतहत्तर इनका बेस्ट रहा है और दो बार इन्होंने फिफ्टीज़ भी लगाई है, sixty seven point zero five इनकी स्ट्राइक रेट रही है। तो ये है बी डी लीडे। अब हम बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ जो है रिज के, राइट हैंडेड बैटर है टीम की और बैटिंग करियर की बात करते हैं इनके, जो ओडीआई में इन्होंने छः मैच में छः इनिंग के अंदर छत्तीस रन बनाए हैं और सत्ताईस इनका बेस्ट रहा है। बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ, नीदरलैंड के खिलाड़ी की बात चल रही है। यहाँ पर ईच एंड एवरी खिलाड़ी के हम स्टैट्स आपको दिखा रहे हैं। कालिस यहाँ पर आ गई हैं, कालिस के जो कि राइट हैंडेड बैटर हैं और ओडीआई मैच में हम इनकी परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो पांच मैचों में पांच इनिंग के अंदर एक सौ अट्ठानवे रन बनाए हैं, छियासठ इनका बेस्ट रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कालिस का फुल ग्राफ। अब हम बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ जो कि लांढेर हैं। ये राइट आर्म मीडियम बॉलर हैं टीम के। ओडीआई की बात कर लेते हैं, चार मैचों की चार इनिंग में पांच विकेट लिए हैं और तैंतालीस पे इनका चार विकेट लेना बेस्ट बना है अभी तक का। तो ये है लांढेर के ओवरऑल व्यू। और इसके अलावा हम बताते हैं ब्लोमैन की फुल स्टैट्स, तो आप देख सकते हैं ऑलराउंडर है टीम के और उन्होंने ओडीआई करियर में तीन मैच खेले हैं और तीन में आठ रन बनाए हैं, पाँच नंबर इनका बेस्ट रहा है। और इसके अलावा ईवा को हम लेते हैं, ईवा ने Eva Lynch जिन्होंने राइट आर्म लेग स्पिनर है, बॉलिंग करियर इनकी बात कर लेते हैं, छः मैचों में छः इनिंग के अंदर सात विकेट लिए हैं, तैंतीस पे चार इनका बेस्ट रहा है। दूसरे बढ़ते खिलाड़ी की तरफ खिलाड़ी की तरफ और अब आ गई हैं Iris Zwilling, जिनको हमने Dream 11 team में भी लिया था। तो उनका करियर आप देख सकते हैं किस तरह से रहा है, राइट आर्म मीडियम बॉलर हैं और छः मैचों में छः इनिंग के अंदर बारह विकेट लिए हैं, पच्चीस पे पाँच इनका बेस्ट रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्विलिंग की फुल स्टेट्स। अब हम बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ जो कि सीगर्स, Silver Siegers के हम स्टैट्स आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखिए लेग स्पिन बॉलर हैं और बॉलिंग करियर की अगर हम बात करें तो पांच मैचों में पांच इनिंग के अंदर नौ विकेट लिए, चौबीस पे चार इनका बेस्ट रहा है। और बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ, तो दूसरे खिलाड़ी हमारे आ रहे हैं Caroline de Lange, जिन्हें लेग ब्रेक गूगली बॉलर भी कहा जाता है। बॉलिंग करियर इनका रहा है, पांच मैच में पांच इनिंग के अंदर चार विकेट लिए हैं, तीस पे दो इनका बेस्ट रहा है। तो ये थी लांगे की फुल Details. अब हम बढ़ते हैं दूसरे खिलाड़ी की तरफ और ये हैं एफ ओवरडिच, जो कि right arm medium fast bowler हैं टीम की और ओडीआई करियर हम आपको दिखाने वाले हैं स्क्रीन पर। छह मैचों में पांच इनिंग के अंदर सात विकेट और उनतालीस पे तीन इनका बेस्ट रहा है। तो ये है ओवरडिच की पूरी फुल फॉर्म परफॉर्मेंस। आप देख सकते हैं किस तरह से इनके स्टैट्स रहे हैं। दूसरे खिलाड़ी की तरफ हम बढ़ रहे हैं, विलेट की हम बात करेंगे तो विलेट का करियर आपके सामने है, ओवरव्यू आप देख सकते हैं, विकेट कीपर बैटर हैं और बैटिंग करियर की बात करें तो चार मैचों में चार इनिंग के अंदर पैंतीस रन और बीस इनका बेस्ट रहा है स्कोर। अब हम बात करेंगे दूसरे खिलाड़ी के नीदरलैंड की टीम की जो आ गए हैं आपके सामने, तो ये हैं एस वेन बेगू, जिनका बैटिंग करियर ओडीआई का रहा है। तीन मैचों में तीन इनिंग के अंदर बत्तीस रन इन्होंने बनाए हैं और छब्बीस इनका बेस्ट रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ज़्यादा अनुभव नहीं है इन खिलाड़ियों को, बहुत ही कम इन्होंने अभी तक गेम खेली है। और इसके अलावा हम ले रहे हैं थॉमसन को, जिनका ओवरव्यू आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। ओडीआई में एक मैच इन्होंने खेला है और छः रन बनाए हैं और छः ही इनका बेस्ट रहा है। इसके अलावा हैं रॉबिन वैन ओस्ट्रम की बात कर लेते हैं, जिनका बैटिंग करियर दो मैच का रहा है, दो इनिंग के अंदर चौदह रन बनाए हैं और चौदह ही इनका बेस्ट रहा है स्कोर। तो ये थे फुल सारे खिलाड़ी दोनों टीमों के आपको हमने बताए हर एक खिलाड़ी का फुल फॉर्म, किस फॉर्म में वो चल रहे हैं, पूरा स्टैट्स के जरिए अभी हमने आपको दिखाया। तो ये था Thailand women versus Netherland women versus का फुल Match prediction. कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और इसी तरह के Match prediction देखने के लिए जुड़े रहिए Cash_Karle के साथ।